यहां फिर बहुत देरी से चल रहे हर प्रोजेक्ट में रोक तोक करने वाली कॉंग्रेस सरकार अगर यहां दुबारा आई तो 36 गड़ का भला होगा जड़ा जोर से बताईए 36 गड़ का भला होगा आपका भला होगा यहां के युवकों का भला होगा यहां की माताओं बेहनों का भला होगा साथियों जब कॉंग्रेस की सरकार दिल्ली में थी तब 36 गड़ के लिए रेलिवे के लिए यह आखड़ा याद रखोगे आप मैं जो आखड़ा बोलता हूँ याद रखोगे ऐसे नहीं सब लोग बताओ आखड़ा याद रखोगे पक्का याद रखोगे जब दिल्ली में रिमोट कंट्रोल से सरकार चल रही थी कॉंग्रेस की सरकार थी और आजकल जो इंडिक अलाइज बना है ना उनकी सरकार थी रेल्वे के लिए वर्ष में एवरेड आउसतन तिन सो करोड रुपिया चतीजगर को मिलता था कितना जड़ा फिर से बोलो कितना किसके समय में किसके समय में मतलब की कॉंग्रेस के समय में रेल्वे के लिए तीन सो करोड रुपिया मिलता था लेकिन इस साल बाजपा सरकार ने मैं एक वर्ष की बात बताता हूं सरकार ने चतीजगर में रेल्वे के विस्तार के लिए छे हजार करोड रुपिय दिये हैं कितने दिये हैं कितने दिये हैं किसने दिये हैं किसने दिये हैं आप बताएए कहां तिन सो करोड और कहां छे हजार करोड यह मोधी मोरेल ये हैं मोदी का 36 गड़ के पती प्रेम ये हैं मोदी का 36 गड़ के विकास के लिए इस कमिट्मेंट हमारा प्रयास है कि 36 गड़ में रेलवे के ट्रेक का तेजी से बिजली करण हो हम चाहते हैं यहां बड़ी संख्या में तेज गती से चलने वाली ट्रेने चल सके आप सभी को सुविदा हो ये भाजपा सरकारी है जिसने 36 गड़ को आधुनिक वंदे भारत ट्रेन भी दी है मेरे परिवार जनों गरीब के साथ जितना अन्याय कॉंग्रेस ने किया है उतना किसी ने नहीं किया कोरोना का इतना बड़ा संकट आया गरीब ने इस भाजपानों कोरोना का इतना बड़ा संकट गरीब इस बेटे ने यह तै किया कि मैं अपने हर गरीब भाई बेन को संकट की गरी मुप्त राशन दूँगा हमने गरीब कल्यान अन्य योजना शुरू की कोई भी परिवार ऐसा नहों कि जब इन कोरोना की मुझे समाएं जिसका घर का चूला नहीं ऐसा कोई बेटा बेटी नहों जिसको रात को भूखा सोना पड़े और इसलिए मोदी ने अन्द के भंडार खोल दिये और देश के रिवों को मुप्त में अन्द दिया आज भी चल रहा है कि लेकिन चत्तिजगड की कॉंग्रेस सरकार ने आप सुनिये गरीब के पेट में जाने वाला आन्ना गरीब का जलने वाला चूला कि ये भी कॉंग्रेस के लोगों के लिए चूरी करने का माध्धम बन गया कॉंग्रेस सरकार ने इसमें भी गोटाला कर दिया कि आज यहां का हर लाबारती कॉंग्रेस सरकार से पूछ रहा है कि बताओ हमारे हक का राशन कहां गया पूछोगे ने पूछोगे गर गर जाकर के बताओगे ने बताओगे क्या कॉंग्रेस के जवाब देना चाहिए नहीं जाना चाहिए आप मुझे बताइए साथियों जो राशन में गोटाला करें वह वापिस आने चाहिए क्या उनको दुबारा मोका देना चाहिए क्या और अगर मोका मिल गया तो ज्यादा गोटाला करेंगे के नहीं करेंगे चतिस गड़ पुरी तरह तबा हो जाये कर नहीं हो जायेगा शाथियों ये तो मैं दिल्ली में बैटा हूँ ना तो थोड़ा भी डरते हैं ये दुबारा मोका मिला दुबारा मोका मिला तो गोटाले करने की इनकी हिम्मत इतनी बढ़ जाएगी इतनी बढ़ जाएगी चतिस गड़ में कोई उनको रोक नहीं पाएगा साथियों कॉंग्रेस सासन में अनेकों छोटे छोटे बच्चों की कूपोशन से मौत की खबरे आई हैं यह कितनी पिड़ा दैख सिती हैं किसी सरकार की इस से बड़ी असफलता भला क्या हो सकती है कॉंग्रेस सरकार ने इस खौफना सचाई को दबा कर रखा है चिपा कर रखा है कॉंग्रेस नेताओं को अपने बच्चों के जीवन से बहुत सारोकार है लेकिन आपके बच्चों से आपके बच्चों के जीवन से कॉंग्रेस वालों को कोई लेना देना नहीं है उनको तो अपने बच्चों की जिन्दगी बनानी है साथ क्यों केंद्र की भाजपास सरकार का प्रयास है कि यहां से जो खनीज संपदा निकलती है उसका एक हिस्सा यहीं के विकास में लगना चाहिए इसके लिए बाजपास सरकार ने डिष्टिक मिन्रल फंड बनाया है इसके तहर चत्तिस गड़ कोपी करोड़ों रुपिय दिये गए हैं और जब हमने नियम बनाया तब रमन सिंगी मुक्यमंत्री थे वो मुझे स्पेशली मिलने आये थे और रमन सिंगी कहाँ साब आपने ऐसा ने किया है क्या आपने हिसाब लगाया है क्या होगा बनका बताईए बोले मेरे कुछ जिल्ले ऐसे है जिनको सिरफ इस फंड से इतना पैसा मिलेगा इतना पैसा मिलेगा जितना पहले बजेट से नहीं मिला है और अपतों साइद इन जिल्लों के लिए हमें अत्रीक बजेट भी नहीं बाटना पड़े और इस जिल्ले आज यह निकल जाएंगे यह शब्द रमन सिंग्जी ने मुझे आकर के कहें लेकिन कॉंग्रेस ने आते ही उसका भी बंटा धार कर दिया हमारे 36 गड़ के दलीतों पिछडों आदिवाशियों के इन पैसों पर भी डाका डाल दिया कॉंग्रेस ने यहां शराब गोटाला करके क्या कुछ नहीं कमाया है अई यह लोग तो ऐसे हैं गोबर को भी नहीं छोड़ा गोबर को भी कॉंग्रेस ने गव माता के नाम पर भी गोटाला किया साथियों कॉंग्रेस ने चतिशगड के नौजवानों को क्या क्या सपने दिखाए थे और उन्हें क्या मिला सिर्फ धोखा और चतिशगड के नौजवान तो छे महीने में ही समझ गए थे के मर गए और जब लोगसभा का चुनाव आया सब की सब सीटों पर भाजपा को विज़ई बना दिया था क्योंकि सब समझ गए थे के धोका है भाईयों भाणों पीएसी गोटाला यह पीएसी गोटाला तो यहां के युवाओं के साथ बहुत बड़ा धोका है कॉंग्रेस की कुनिती को 36 गड़ के नवजबान भुगत रहे हैं जिनकी नोकरी लगी उनके सामने भी अनिश्चित्ता और जिनको बहार किया गया उनके साथ अन्याए मैं 36 गड़ के युवाओं को आस्वस्त करता हूँ जो भी इसके दोशी है मेरे नवजबान लिखके रखो जो भी इनके दोशी है भाजपास सरकार बनते ही उन पर कठोर कारवाई होगी कि मेरे परिवार जनों कॉंग्रेस ने 36 गड़ के धान किसानों को भी हमेशा दोखा दिया है उनसे जूट बोला है यहां के धान किसानों का दाना दाना याद रखोगे मैं बहुत जिम्मेवारी से बोल रहा हूँ याद रखोगे यहां के धान किसानों का दाना दाना केंद्र की भाजपाज सरकार खरिती है मोदी सरकार खरिती है 36 गड़ के किसानों का दान खरिक कार केंद्र सरकार ने एक लाग करोड रुपिये से जादा दिये कितने फिर से बोलिये कितने फिर से बोलिये कितने घर घर जाके बताओगे किसानों को बताओगे यहां के धान किसानों को पैसे केंद्र की भाजपा सरकार देती है और दावे यहां कॉंग्रेस सरकार करती है अब आपको बोलना चाहिए जोरों से बोलना चाहिए बार बार बोलना चाहिए उनको बेल काप करना चाहिए करोगे कि दीला मत बोलो करोगे करोगे आप करोगे वो पीशे हैं वो करेंगे उधर वाले करेंगे और यह वाले करेंगे यह वाले करेंगे क्या चलिए भी करेंगे मैं फिर आपको विश्वाद जलाता हूँ भाजपा धान किसानों के प्रती समर्पित है और इसलिए यहां जब भाजपा सरकार बनेगी तो धान किसानों के हीतों का पूरा धान रखा जाएगा और पाई पाई किसान के पाथ पहुंचेगी मोदी ने पी-एम किसान सम्मान निदी का इंतजाम ऐसा किया है कि सीधे पैसा किसान के बैंक एकाउंट में पहुंचता है बिच में कोई पीचोलिया ही नहीं है कोई कटकी कंपनी नहीं है वरना कॉंगरेस के प्रदान मंत्री ने कहा था कि दिल्ली से एक उर्पिया भेटते हैं पंदरा पैसा पहुंचता है अगर मेरे समय भी ऐसा हुआ होता तो आपको बना होता क्या यह मोदी एक उर्पिया भेटता है तो सो के सो पैसे पहुंच जाते हैं बाईयों कोई पंजा कोई पंजा इस रुपिये को गीस नहीं सकता है पी एम किसान सन्मान निति के तहट 36 गड़ के हर लाभारती किसान के खाते में 28,000 रुपिये तक कहुंचे हैं हम आपकी हर जरुरत का ध्यान रख रहे हैं केंद्र की भाजपा सरकार ने ये सुनिशित किया कि मुश्किल से मुश्किल समय में भी देश में खाद की कमी ना हो आप भी जानते हैं कि दुनिया में ये कोरोना ये लड़ाई इसके काराण खाद की किमत बहुत बढ़ गई हैं पिछले सो साल में इतनी किमत नहीं रही इतनी किमत बढ़ गई है यूरिया की एक बोरी गुनिया में करीब करीब ये में 3,000 रुपिये तक भीखती है कितने कितने जुर जब हो आज कितने में भीखती है याद रखोगे और भारत में भारत के किसानों को ये बोरी 300 रुपिये में भी कम मिलती है रहाई यों सिम्टिए हैं कि दुनिया में कितने में मिल्ती है गुट दुनिया में कितने में मिल्ती है तौह थी मेज़र और कहां मेरे किसान को थीन सो रुपियों मैं हम यूरिया की बोरी देते हैं भाई और इसके लिए भारत सरकार की तिजोरी में से केंद्र सरकार हजारों करोड रुपे खर्च करती है ताकि किसान पर बोज न बने मेरे परिवार जनो भाजपा सरकार का प्रयास है गरीबों का जीवन आसान बने उनका जीवन्स्तर सुद्रे आपका जीवन्स्तर उपर उठाना है तो मुझे लगता है जब आपको संतोस होता है आपके सपने पूरे होते न तुम मेरा संतोस भी बढ़ जाता है मेरी उर्जा भी बढ़ जाती है मेरा जीवन धन्य हो जाता है जब मेरे देश के गरीबों का कल्यार होता है हमने सवचा ने बनाया तो दली पिछड़े और आदिवाजी परिवार की बेहनों की मुश्किले कम हुई हमने सवभाग योजना से मुप्त बिजली कनेक्शन दिया तो दली पिछड़े आदिवाजी परिवारों के गर रोशन हुए हमने उजवला का मुप्त कनेक्शन दिया तो दली पिछड़े आदिवाजी परिवार की बेहनों को दूए से मुक्ती मिली हाल में ही उजवला की लाभारती बैनों के लिए गैस सिलिंडर को 400 रुपिय सस्ता किया गया है और मैंने देखा कि जब युजला युजना शुरू हुई तब जितने परिवार थे अब कुछ परिवारों में विवाजन होता है बेटा अलग घर करके रहने जाता है तो कुछ परिवार बढ़ गए हैं तो मुझे लोग हमारे कारकरता बताते थे किसाब उजवला युजना को थोड़ा नया शुरू करना पड़ेगा पहले राउन में तो सबको मिल गया लेकर अम नए परिवार बस गए हैं आपकी बात को ध्यान में रख करके पच्चरतर लाख नए परिवार को लिए हमने प्रबंद कर दिया है आने वाले दिनों में जैसी जैसी जरूर्थ होगी उनको भी उजवला गैस कनेक्शन मिल जाएगा इससे 36 गड़ के भी अनेक परिवारों को लाभ होगा हमने आईश्पान भारत योजना से पांच लाख रुपे तक का मुप्तिलाज सुनिशित किया है इसका लाभ भी 36 गड़ के लाखों दली पिछरे और आदिवासी परिवार उठा रहे हैं और भाईयो बहनों ये पांच से लाख रुपिया वाली आउश्मान योजना ये दुनिया में सबसे बड़ी योजना है दुनिया में सबसे बड़ी है और हमारी यहां तो आपने देखा होगा परिवार में हमारी माताएं बहने कितनी ही बिमारी हो कितनी ही प्रिडा हो काम करना भी मुश्किल हो लेकिन माताएं बहने परिवार में किसी को पता नहीं चलने देती उसको बिमारी है क्यों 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 मा बहनों को लगता है कि अगर बच्चों को पता चल गया कि बिमारी है तो अस्पताल ले जाएंगे खर्चा हो जाएगा पैसे तो है नहीं बच्चे कर्ज में डूब जाएंगे और इसलिए मा कहती है मैं पीडा सहन करूंगी लेकिन बेटे को कर्ज में डूबने नहीं दूगी हमारे देश में माताए बहने पीडा सहती है लेकिन परिवार पर बोज नहीं होने देती यह पिड़ा यह गरीम मा का बेटा समझता है और इसलिए आपके इस बेटे ने गारंटी दी है कि मेरी मा अब तेरा पांच लाख रुपिया तक का बिल यह तेरा बेटा दे देखा तेरा बेटा देखा कि सांथिया मोदी मोदी याने गारंटी पूरी करने की गारंटी है कि मेरे परिवार जनो मोदी ने आपको दीई हुए एक और गारंटी पूरी कर दी है अब लोग सभा और विदान सभा में बेनों के लिए ते तीस प्रतिसत स्थित्य आरक्षित हो जाएगी भाजपा सरकार में नारी शक्ती बंदन अधिनियाम अब सच्चाई बन चुका है और कल ही हमारे राश्पती द्रवपदी मुर्मुजी जो आदिवासी महिला उन्होंने कहल उस पर हिस्ताक्षर करके अब उसको कानून भ लेकिन भाईयों बैनों मोदी तो करेगा मोदी जो गारंटी देता है ना वो पूरी करता है लेकिन आपको खास करके माताओं बैनों को बहुत सतर्क रहना होगा बहुत मुश्चिल से इतना बड़ा पड़ाव हमने पार किया है तीस साल से लज़का हुआ था आप सोचे तीस साल सरकार ने आ गई बोलती रही नाटक करती रही काम ने किया कॉंग्रेस और इसके गमंडियात साथी उनको लग रहा है कि मोदी ने क्या कर दिया वो गुस्से से भरे हुए हैं उनको लगता है यह सारी माताओं बैने अब मोदी को ही आशिरवात देगी उनकी निन्ध हराम हो गई है और इसके कारण डर के कारण अब वो नए नए खेल खेल रहे हैं आपको मालूं है नचाहते हुए भी उनको समरसे ने क्यों करना पढ़ा क्यों करना पड़ा माताए बेने अब आपकी जो एकताव जाग रुकता आई है न इससे वो डर गए थे इसलिए उनको ये माताव बेनों आपके चरण में आना पड़ा है लेकिन अब अब उन्होंने नया खेल शुरू किया है अब वो बेहनों में भी फूट डालना चाहते है उनको लगता है बेने संगटित हो गए तो इनका तो खेल पूरा इतलिए माताई बेने संगटित नहों जाती बाद में उनको तोड़ा जा इलाए भाती-भाती के तर्क दर करके उसमें विभाजन कर दिया जाए भाती-भाती के जूट फेला दिए जाये मैं 36 इजड़ की मा माताओं बहनों को कहना चाहता हूं यह आने वाले हजारों साल तक प्रभाव पैदा करने वाला मिलने हैं यह हर परिवार में माताओं बहनों को नई शक्ति देने वाला काम को है आपकी बेटी का भविश उज्वल बनाने का काम हुआ है किर्पा करें मेरी माताओं बहने यह ज आपकी एकता बनी रहनी चाहिए आपके अशिरवाद बनने रहने चाहिए ताकि आपके सपने मोधी पुरा कर पाए साथियों मोधी ने बेहनों को उनके घर पाईप से पानी पहुंचाने की भी गारंटी दी है सिर्फ चार साल के भीतर ही देश में दस करोड ऐसे परिवारों के घर पाईप से पानी पहुंचाया गया है लेकिन मुझे एक तकलीपी है नल से जल के लिए 36 गड़ में जितनी तेजी से काम होना चाहिए था वो नहीं हुआ यहां की सरकार को लगता है कि अगर माता और बैनों को पानी का जो कस्ट है वो चला जाएगा माता और बैनों को रसोड़े तक नल से जल आएगा तो यह तो मुदी मुदी करने लग जाएगी और इसलिए इतलिए माता और बैनों को नल से जल मिले नहीं इसलिए उस काम को दीरे दीरे कर रहे हैं पूराने कर रहे हैं कॉंग्रेज की सरकार को मोदी और मोदी की योजना हैं दोनों ही पसंद नहीं है इसका एक और बड़ा उदहारन गरीबों के घर की योजना है अभीतक देश भर में चार करोड से अधिक करीब परिवारों को पक्के घर दिये गये है कितने ऐसे नहीं जरा जोड़ से बोलिए कितने कितने चार करोड क्या किसको दिया है किसको दिया है इस देश के गरीब परिवारों को चार्ट करोर परिवारों को पक्ता घर अब कल्पना कर सकते 36 गण में जब तक रमन सिंग की सरकार थी तो यहां भी हम तेजी से गरीबों के घर बना रहे थे लेकिन जैसे ही यहां कॉंग्रेस की सरकार बनी तो वो उसमें गोटा ले तलासने लगे कटकी कैसे करे खोजने लगे लेकिन मोदी ने ऐसा पक्का कर दिया है सीधा पैसा उस घर में जाता है तो उनको बड़ी मुश्किल हो रही है कि कुछ मिलता नहीं है तो काम क्यों करे है और यह क्या कर रहे मैं आपको बताना चाहता हूं यह नहीं कर रहे हैं और मैं आज आपको एक वाइदा करना चाहता हूं यहां भाजपास सरकार बनने के बार केबिनेट का पहला फैसला यह लिख रखिये भाजपास की सरकार 37 गन्ने बनने के बार पहला फैसला गरीबों के पक्के घर जो भी बाकी है सारे के सारे स्टेज गती से पूरे करके हर गरीब को पक्का घर दिया जाएगा मेरे परिवार जनों मोधी से कॉंग्रेस की एन नफ्रत इसलिए है क्योंकि उनको तकलीब हो रही है कि पिछडे समाच चे आया हुआ इंसान प्रधान मंत्री कैसे बन गया उनका तो आरक्षन था पीम की गुर्ची पे इसलिए वो मोधी के बहाने पूरे पिछडे समाच को गाली देने से नहीं चुकते कॉंग्रेस के नेताओं को लगता है कि इस समाच को गाली भी देंगे तो कुछ नहीं होगा गरीब दलीद आदिवासी ओबीसी सभी से कॉंग्रेस नफरत करती है कॉट सजा देती है ओबीसी को गाली देने के लिए सजा देती है फिर भी सुधरने को तयार नहीं है ओबीसी के लिए कितिनी नफरत होगी इसका ये उदार है केंद्रे में भाजपा सरकार बनी तो दलीद समाच से स्री रामनात को विज्जु को हमने राश्पतिकपत का उम्मीद्वार बनाया कॉंग्रेस ने उसका भी विरोध किया दूसरी बाह सरकार बनी तो हमने भारत को पहली आदिवासी महिला राश्पति देने का फैसला किया कॉंग्रेस ने आदिवासी बेटी का भी विरोध किया ये विरोध वहिचारिक नहीं था अगर वहिचारिक होता तो कॉंग्रेस अपनी विचारदारा के किसी नेता को मैदार में उतारती लेकिन कॉंग्रेस बीजेपी के ये पुराने नेता को आदिवासी बेटी के विरोध म उमिद्वार बनाया साथ्यों कॉंग्रेश समाज को कैसे अपमानित करती हैं इसके बारे में गुरु बालदास जी प्रमुक्ता से आवाज उठाते रहे हैं सत्रनामी समाज के साथ यहां कैसा वर्ताव हुआ है यह भी सबने देखा है यह कॉंग्रेश की पुरानी मान सिकता है यह किसी भी दलीत पिछड़े आदिवाशी को आगे बढ़ता देख नहीं सकते जो एक विशेश परिवार के दर्बार में हाजरी लगाता है इनके यहां वही आगे बढ़ता है मेरे परिवार जनो भाजपा के लिए सामाजिक न्याय सबकी भागिदारी का विक्सित भारत के निर्मान का रास्ता हमारे पास पक का रास्ता है हाल में ही प्रधान मंत्री विश्व कर्मा योजना शुरू की गई है 13,000 करोड की ये योजना हमने अपने विश्व कर्मा परिवारों के जीवन को बहतर बनाने के लिए बनाई है इससे 37 गड़के हमारे हजारों विश्व कर्मा साथ्यों को भी लाब होगा इस योजना से हमारे कुमार भाई बेहन, लोहार भाई बेहन, सुतार भाई बेहन, सुनार भाई बेहन, फूल की मालाय बनाने वाले मालाकार भाई बेहन, कपड़े धोने वाले परिवार, बाल काटने वाले परिवार, दरजी परवार, खिलोने बनाने वाले परिवार, राज मिस्ट्री परिवार ऐसे जो तमाम कारीगर सिल्पकार है उनके लिए हजारों करोड की विश्व कर्मा योजनाम ने बढ़ाई इसके तहट सरकार ट्रेनिंग भी देगी आधुनिक उपकरन खरीदे के लिए 15,000 रुपिय भी देगी साथी काम शुरू करने और आगे बढाने के लिए लाखो रुपिय का सथा रण भी उपलब्त होगा और हाँ मैं अपने विश्व कर्मा साथ्यों को पता दूँ कि आपसे बैंक गारंटी नहीं मागेगा कोई मेरे विश्वकर्मा भाई मेरे शब्द सुन लीजिए कोई बैंक आपसे गारंटे नहीं मागेगा क्योंकि आपकी गारंटी मोदी ने पहले से ही लेके रखी हुई है साथ क्यों 36 गड़ कॉंग्रेस के कुशासन को हटाने के लिए तयार है अब बादबा कायरकरताओं पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी है हमारा संगेधन बहुत बद्बुद है 36 गड़ के बुथ बुथ में हमारा नेटवर्क है हमें अपना हर बूत जीतना है बूत पर हर वोटर का दील जीतना है जब तक हर बूत पर कमल नहीं खिलेगा तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे गर-गर जाएंगे एक एक मद ऑतका मिलेंगे हमारा एक ही नेता है कमल हमारा एक पीनिड़ार है कमल को जीताना का इसी जोस के साथ मैं जुटना है और जन जन को जोड़ना है मैं फिर एक बार बारत माता के बारत माता के बारत माता के भारत माता के बारत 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 माता के बा वंदे, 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 बारत, बारत मापाकी, भारत मापाकी, भारत मापाकी, भारत मापाकी, भारत मापाकी.